नमस्कार दोस्तों, बात करंट से ही करेंगे। नेपाल ने भारत को अपना कहा है, वो कैसे? नेपाल ने जारी किया देश का नया नक्शा। इस नक्शे में नेपाल ने कुल तीन सौ पंचानवे वर्ग किलोमीटर के इलाके को जो है शामिल किया है। इसमें लिम्पिया, धुरा, लिपुलेख और कालापानी के अलावा गुंजी, नाभी और कुटी गाँवों को भी शामिल किया गया है। नेपाल के नए नक्शे में काला पानी के कुल 60 वर्ग किलोमीटर के इलाके को अपना बताया गया है। इसमें लिम्पियाधुरा के जो है 335 किलोमीटर के इलाके को जोड़ दे तो यह कुल तीन सौ पंचानवे वर्ग किलोमीटर हो जाएगा। इस तरह से नेपाल ने भारत के तीन सौ पंचानवे वर्ग किलोमीटर को जो है अपना दावा ठोका है। इससे पहले सोमवार को जो है प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली के नेतृत्व में कैबिनेट में जो है बैठक किया गया और इस दौरान जो है इस मैप को मंजूरी दी गई। ये इलाके जबकि भारत में आते हैं। नेपाली कैबिनेट से नए नक्शे के प्रस्ताव को मंजूरी मिलने के बाद नेपाल की राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने कहा था, लिम्पियाधुरा, लिपुलेख और काला पानी इलाके नेपाल में आते हैं और इन इलाकों को वापस पाने के लिए मजबूत कूटनीतिक कदम उठाए जाएँगे। मंगलवार को जो है प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली ने संसद में कहा कि काला पानी, लिम्पियाधुरा और लिपुलेख जो है वह हमारा है और हम उसे वापस लेके रहेंगे। यह जो है तकरार तब से प्रारंभ हुआ जब से धारचूला से लिपुलेख तक की जो है नई रोड का रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की ओर से उद्घाटन किया गया था। इस रोड पर जो है काठमांडू ने आपत्ति जताई और इस रोड से जो है कैलाश मानसरोवर जाने वाले तीर्थयात्रियों की जो है दूरी कम हो जाएगी। नेपाल के विदेश मंत्री प्रदीप कुमार ग्यावली ने भारत के राजदूत विनय मोहन क्वात्रा को जो है तलब कर दिया। भारत ने भी साफ जवाब दिया, अपने पोजीशन को साफ करते हुए कह दिया कि उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में जो है हाल ही में बनी रोड पूरी तरह से भारत के इलाके में है। ग्यावली ने सोमवार को एक ट्वीट में जानकारी दी कि कैबिनेट ने सात प्रांत, सतहत्तर जिलों और सात सौ तिरपन स्थानीय निकायों वाले नेपाल का नक्शा प्रकाशित करने का जो है निर्णय लिया है। इसमें लिम्पियाधुरा, लिपुलेख और काला पानी भी होंगे। भारत और नेपाल का जो संबंध था वह रोटी और बेटी के साथ था, ऐसा कहा जाता है। नेपाल जो है अंग्रेज़ों का गुस्सा भारत पर निकाल रहा है। भारत और नेपाल के वर्तमान विवाद की शुरुआत जो है 1816 ईस्वी में हुई। तब ब्रिटिश हुकूमत के हाथों नेपाल के राजा कई इलाके हार गए थे। इसके बाद सुगौली की संधि हुई, जिसमें उन्हें सिख, नैनीताल, दार्जिलिंग, लिपुलेख, काला पानी को भारत को जो है देना पड़ा था। हालाँकि अंग्रेज़ों ने बाद में कुछ हिस्सा लौटा दिया। यही नहीं, तराई का इलाका भी अंग्रेज़ों ने भारत जो है नेपाल से छीन लिया।
लेकिन भारत जो है अठारह में स्वतंत्रता संग्राम में नेपाल के राजा ने अंग्रेज़ों का साथ दिया था। अंग्रेज़ों ने उन्हें इसका इनाम दिया और पूरा तराई का इलाका जो है नेपाल को दे दिया। तराई के इलाके में भारतीय मूल के लोग रहते थे, लेकिन अंग्रेज़ों ने जनसंख्या के विपरीत पूरा इलाका जो है नेपाल को दे दिया। नेपाल मामलों पर नज़र रखने वाले एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि 1816 के जंग में हार की कसक नेपाल के जो है गोरखा समुदाय में आज भी बना हुआ है। इसी का फ़ायदा वहाँ के राजनीतिक दल उठा रहे हैं। उन्होंने बताया कि दोनों देशों के बीच जारी इस विवाद में जो है एक दिक्कत यह भी है कि नेपाल कह रहा है कि जो सुगौली की संधि के दस्तावेज़ गायब हो गया है। नेपाल के प्रधानमंत्री जो है भारत पर हमला बोलते हुए कहा है कि सत्यमेव जयते है या सिंहमेव जयते है। नेपाल में इन दिनों राजनीति में जो है वामपंथियों का दबदबा है। वर्तमान प्रधानमंत्री के पी शर्मा भी वामपंथी हैं और नेपाल में संविधान को जो अपनाए जाने के बाद वर्ष 2015 से पहले प्रधानमंत्री बने थे, उन्हें नेपाल के वामपंथी दलों का जो है समर्थन हासिल था। के पी शर्मा जो है अपनी भारत विरोधी भावनाओं के लिए जाने जाते हैं। 2015 में भारत के नाकेबंदी के बाद भी उन्होंने नेपाली संविधान में जो है बदलाव नहीं किया और भारत के खिलाफ कार्रवाई के लिए जो है के पी शर्मा चीन की गोद में चले गए। नेपाल सरकार चीन के साथ एक डील कर रही है। इसके तहत जो है चीन ने अपने पोर्ट का इस्तेमाल करने की इजाज़त नेपाल को दे दी थी। यह सब जो नेपाल कर रहा है उसके पीछे चीन का हाथ है। दरअसल चीन जो है वह नेपाल में अपना रेलवे लाइन बिछाना चाह रहा है और नेपाल में जो है भारी पैमाने पर निवेश करना चाह रहा है। माओवादियों ने भारत का जो है विरोध कर ये जीता चुनाव जो जीता था। नेपाल की सियासत पर इन दिनों माओवादी दलों का जो है कब्जा है। वहाँ पर पुरानी पार्टी नेपाली कांग्रेस नेपथ्य में चली गई और वाम दल पहाड़ी लोगों ने भारत के खिलाफ जो है दुष्प्रचार करने में लगे हुए हैं। भारत के विरोध में जो है भारत में रहने वाली मनीषा कोइराला ने भी विवादास्पद बयान दिया है। इन सब विवादों के बावजूद भी आशा करते हैं कि भारत और नेपाल के बीच जो है संबंध अच्छे होंगे। ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, लाइक ज़रूर करें और हाँ, शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तब तक के लिए धन्यवाद।